एटा में जहां कांग्रेस पार्टी के जिला अध्यक्ष गंगा सहाय लोधी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का पुतला फूका गया। अभी हाल ही में संसद में पास हुए किसान बिल को लेकर जनपद एटा में प्रधानमंत्री का पुतला फूका गया और प्रधानमंत्री के नाम एटा एसडीएम अब्दुल कलाम को ज्ञापन सौंपा गया। आपको जानकारी के लिए बता दें, अभी कुछ दिनों पहले भारत सरकार ने किसानों के लिए तीन बिल पास किए। उस बिल के विरोध में अलग अलग प्रदेशों से किसानों ने दिल्ली में कूच कर दिया। जगह जगह किसानों के हित में अलग अलग प्रदर्शन हो रहे और वहीं जनपद एटा में कांग्रेस कमेटी ने किसान बिल के विरोध में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का पुतला फूका। पुतला फूकने के समय कांग्रेस के जिलाध्यक्ष गंगा सहाय लोधी, शहर कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष विनीत पाराशर, वाल्मीकि ठाकुर, अनिल सोलंकी, योगेश यादव, पूर्व जिला अध्यक्ष नैना शर्मा, राजेंद्र यादव, नीलम राज, रजत यादव, शत्रुघ्न चौहान, आशु यादव, भगवान स्वरूप आदि कार्यकर्ता उपस्थित रहे।
यानी किसानों से डर रहे हैं और वो पुलिस को आगे कर रहे हैं। हमारी मांग है कि किसानों के हित में जो काला जो कानून पास किया है, तीन जो बिल पास किए हैं, तुरंत मतलब उनको वापस लिया जाए, अन्यथा की स्थिति में जन आंदोलन पूरी तरीका से छिड़ जाएगा। हमारी मांग है कि जल्दी से जल्दी वो काला जो कानून पास कर दिया है उनको किसान के हित में वापस लिया जाए और उनको निरस्त किया जाए।
वहीं कांग्रेस कमेटी के जिला अध्यक्ष गंगा सहाय लोधी ने बताया कि भारत सरकार द्वारा अगर किसान विरोधी तीनों काले कानून वापस नहीं हुए तो आगे और भी आक्रोशित आंदोलन होगा। वहीं एटा सदर एसडीएम अब्दुल कलाम ने आश्वासन दिया कि प्रधानमंत्री के नाम ज्ञापन सौंप दिया जाएगा। INBCN news के लिए जनपद एटा से मोहम्मद आसिफ की रिपोर्ट।